नमस्ते दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम हिंदू धर्म में सबसे पवित्र स्थान Prayagraj, Kedarnath और गौरीकुंड का पर्यटन करेंगे। Prayagraj संगम स्थान Prayagraj, पूर्व में जाने जाने वाले Allahabad, भारतीय राज्य उत्तर प्रदेश में एक शहर है जो गंगा, यमुना और कालपिल्या कथात्मक सरस्वती के संगम के रूप में बुलाया गया है। इस संगम को संगम के रूप में जाना जाता है। महत्व में सबसे पवित्र स्थानों में से एक माना जाता है। संगम के पवित्र जल में स्नान करने से किए गए पापों की शुद्धि होती है और आध्यात्मिक शुद्धि आती है। Kumbh Mela Prayagraj का खास फीचर Kumbh Mela है जो हर बारह साल में आयोजित होता है और हर छह साल में एक छोटा संस्करण होता है। यहाँ मिलियन श्रद्धालु संग्रहित होते हैं और पवित्र नदियों में स्नान करते हैं। Prayagraj संगम पहुँचने के तरीके। Prayagraj का एक अच्छा रेलवे स्थानक Allahabad जंक्शन है जो भारत के प्रमुख शहरों से जुड़ा हुआ है। सबसे निकटतम हवाई अड्डा Allahabad हवाई अड्डा बमरौली हवाई अड्डा है जो मुख्य भारतीय शहरों से जुड़ा हुआ है। Kedarnath और Kedarnath मंदिर स्थान Kedarnath एक गांव है जो भारत के उत्तराखंड में हिमालय क्षेत्र में स्थित है। ये गांव प्राचीन Kedarnath मंदिर के लिए प्रसिद्ध है जो भगवान शिव को समर्पित है। महत्व Kedarnath मंदिर बारह ज्योतिर्लिंगों भगवान शिव को समर्पित मंदिर में से एक है और हिंदू तीर्थयात्रियों के लिए अत्यधिक महत्वपूर्ण है। इसे महाभारत के पांडवों द्वारा बनाया गया माना जाता है। Kedarnath पहुंचने के तरीके। Kedarnath पहुंचने का आखिरी हिस्सा गौरीकुंड से लगभग 16 किलोमीटर की ट्रैकिंग का हिस्सा है। चट्टानी घोड़े, पालकी और हेलीकॉप्टर सेवाएं उनके लिए उपलब्ध हैं जो ट्रैकिंग करना नहीं चाहते हैं। Kedarnath पहुंचने के तरीके। पहले भारत के उत्तराखंड के गांव ऋषिकेश या हरिद्वार पहुंचे जो भारत के तीर्थों के महत्वपूर्ण शहर हैं और भारत के मुख्य शहरों से अच्छे से जुड़े हैं। ऋषिकेश या हरिद्वार से आप गौरीकुंड के लिए सड़क पर यात्रा कर सकते हैं जो Kedarnath trek के लिए आधार है। गौरीकुंड पहुंचने के बाद आप Kedarnath पहुंचने के लिए ट्रैक करने, पोनी का उपयोग करने या हेलीकॉप्टर का उपयोग करने का विचार कर सकते हैं। Prayagraj संगम और Kedarnath दोनों ही आध्यात्मिक महत्वपूर्ण स्थल हैं और यात्री और तीर्थयात्री के लिए अनूठे अनुभव प्रदान करते हैं। आपकी यात्रा का आनंद लें। दोस्तों, अगर यह वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।